तो नमस्कार दोस्तो आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तो ये देख लीजिए ये मेरा पंडाल बनकर तैयार हो गया है चार से पांच दिन लगा है और बिल्कूल अच्छी तरह से हमने इसे खड़ा करके और इसे अम्भू बंभू तंबू लगा करके और इसे मैंने सिट कर लिया है परदे उगरा लगा दिया है और यह भी फिल्कुल जहकास एक नंबर लग रहा है बहुत बढ़िया फर्स क्लास का और यह दोस्तों सब कुछ तियारी हो चुका है और बस केवल समान लाना है और काम चालू करना है दिरे-दिरे समान को जुटा रहे हैं और समा करने में ज्यादा समय लग जाता है क्योंकि दीरे-दीरे-दीरे ही काम करना पड़ता है क्योंकि जल्दिबाजी तो हो नहीं पाता है समान जुटाने में लग जाता है दो चलिए is तो नमस्कार दोस्तों आप सुभी करके और परदय वगर लगा करके और पन्नी वरसाती यह लगा करके और बास बंबू का सब शाय बना करके और एदम बिल्कुल तयार हो गए हैं अब समान जो है घर से उठा उठा करके यहां पर लाना है और उसके बाद फिर यह भी दो चार दिन और समय लगेगा उसके बाद म समय बहुत मजदीक है धीरे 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 समान को ला करके और इसके बाद से मिट्टी भी लाना है और फिर यह काम स्टार्ट करना है और डिस का समय मिलेगा तो वीडियो थोड़ा बहुत बना दिया करेंगे क्योंकि अभी घर आ जा रहे हैं जब काम का थ्वात तेजी हो जाए मिट रहती है बहुत सारी गाडिया और बहुत लोगी कठा हो जाते हैं अज जलेकी आज जो है व्यस्पतिवार का दिन है इस लिए भी कम है तो दोस्तों यह हमारा जो है यह दुकान का जगा है और यह हमार्यांपर जो हाय कर रहे हैं यह हैं पे रहते हैं यह Biga जो पोई इनके घर से सब निकाल दिये हैं और अपना इधर उबर से मांग मूं करके खाते हैं किसी तर गुजारा करते हैं यहीं पर पंडाल में सो जाते हैं और यह जो लकड़ बांसो गर बंबू इसका यह करते हैं और मांसिक रूप से सबसही हैं कोई दिक्कत नहीं है पागल जैसा भेस इनका इसलिए लग रहा है कि यह जो गर से निकाल देने के कारण इनके कोई बाल बच्चे वगरण नहीं है और यह जो है अपना मांग मों करके खाते हैं और जब हम लोग यहां रहने लगेंगे तो इन बांस बंबू की देख रावर करते हैं और यहीं पर बैठा रहते हैं दिन भर रात को यहीं पर सो जाते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सिस्क्राइब उस करें थैंक्यू देने बाद क्यों देने लगे